कि हो कोई सबजी नई लजीज और वो भी जटपट तो ये वीडियो आपके बड़े ही काम आएगी दही कड़ी ये हेल्दी भी है और बहुत ही जटपट बनके तयार हो जाती है बिना जादा मेहनत के आएए शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक कड़ाही में तेल गरम कर कि उसके बाद एक-एक करके सारे तढकी की सामागरिए ढलेंगे जैसे की हरें कुछ सेकंद के बाद डालेंगे साबूथ जीरा और राइ जैसे ही दाने तढके ढलें सुखी लाल मिंच हरी मिर्च कटे हुए और कुछ कड़ी पत्ते कुछ सेकंड के बाद डाले कटे हुए प्यांस हमें बस प्यांस का रंग बदलने तक भूलना है उसके बाद डालेंगे टमाटर मिला लेंगे फिर जाएंगे सुखे मसाले जैसी की हल्वी लाल मिर्च पाउडर स्वादर नुसार और धनिया पाउडर इसके अलावा आप अपने मन पसंद मसाले डाल सकते हैं मिला कर हमें टमाटर नरम होने तक पकाने उसके पस्चाद डालेंगे सारे क्रंची सबजिया जैसे बाद जैसे कटी हुए बंद को भी गाजर कैप्सिकम हम यहां पे सारे क्रंची सबजिया ले रहे हैं यानि की कुरकुरी ताकि सबजी उतनी ही बहतरीन लगे डालेंगे नमक स्वाद नुसार अब हमें भाप में ही सबजी को नरम होने तक पकने देना है पानी नहीं मिलाना है पात से साथ मिनिट ही लगेंगे उसके बाद डालेंगे अधरक लैसुन का पेस्ट एक चोटा चमच मिला के या स्टोफ बंद करके हमें सबजी को पूरी तरह से ठंडी होने दिना है जिहां दही मिलाने से पहले यह बहुत इंपोर्टन स्टेप है और दही यहां मेने फ्रि अब दही मिलाते हैं सबजी में अच्छी तरह से ठंडी है अच्छी तरह से मिला लेंगे इस वक्त आप मिलाने के बाद सबजी चक कर देखिए जरूर अगर जरूरत हो तो हलका सा नमक दोबारा मिला सकते हैं उसके बाद मिलाए कटे हुए धनी तयार है दही की सबजी हेली और जटपट बना के हमने तयार कर लिए है अगर आपके पास घर में कोई सबजी ना हो तो आप तड़की के साथ बस प्यांस और टमाटर के साथ दही की सबजी बना के तयार कर सकते हैं सबसे बेस्ट कॉंबिनेशन रोटी फुड का पराठी के साथ जरूर ट्राए करें और कमेंट में बदाए कि आपको यह रेसिपी कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी हो तो करें वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ ज्यादा से ज्यादा चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें करी वीडियो लाइक चैनल को सबस्क्राइब और बेल पे टाप चल्दी मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए ख्याल रखें बाई बाई